नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त फिर से एक नई और महत्पोन जानकरे के साथ हाजिर हूँ यानमिसेश चैनल में आप सबी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज मैं आपको जिस चड़ी बुटे के बारे में बताने जा रहा हूँ ये दुरलब नहीं है ये सभी जगप़ आसानीसे मिल जाती है और बारीस के मौसम में बहुत जल्दी से उग आती है इस चड़ी बुटि का नाम है गोचीवा यहाँ दोस्तों जंगली गोपी जीसे कहते हैं ये आसानीसे सभी जगप़ उथपन होती है इस चड़ी बुटी को जंगली गोपी के नाम से जानते है जंगली गोपी का पौधा जमिन पर फिलता है और गांस फुज के साथ उत्पन होता है लेकिन दोस्तों इस पौधे को गांस फुज समझने की भूल बिलकुल न करे ये पौधा अपने गुणों से इतना मुल्यवान है कि ये हजारों नहीं लाकों बिमारियों को दूर करता है ये जड़ी बुटी रसाइन कारे में भी बहुत ही लापकारी होती है इसके पत्ते को तोड़ने पर पीली रंग का दूद निकलता है और ठंडी प्रकृतिकी होती है इसलिए पारे को जमा देती है ये मनुस्य जिवन की कहीं बीमारियों को नेस्थ नाबुत करती है तो दुस्तों जाने लिजे इसके गुनों को आज मैं आपको इसकी पूरी जान कारी दूंगा इस चड़ी बुटी को कहीं ढूंडने की जरूरत नहीं है ये आपके आंगन में हो सकती है आपके आसपास में हो सकती है खेत खलहान में खरपतवार की रुप में उत्पन हो सकती है या सड़क के किनारों पर भी आप इसे आसाने से देख सकते है प्रकृतिका य और और नोटिफिकिशन पर प्लिक करें जिससे हमारी हरनी वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहें ये जो जमिन पर फेला हुआ घांस का सत्ता आप देख रहे हैं ये कोई आम वनस्पती नहीं है इस चगत में कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो काम की नहो इस प्लिक का नाम है गोचिवा संस्कृत के आयरविद ग्रंतों में इसे गोचिवा गोची और खरपर्ण के नाम से संबोधित किया है मराठी में इसे जंगले गोपी पात्री से पहचानते हैं हिंदी में गोपी कहते हैं और गुजराती में गड़ जी भी तथा भोपात्री से पहचानते है इसका लिट्टी नाम एलेपेंटोपस स्केबर है गोजीवा का पाउदा जमिन पर चत्य की रूप में पहलता है इसके पत्तों का आकार गाय के जिब के समान होता है ये ज्यादातर वर्शारुतों में सरवत्र उत्बन होता है इसके बिच में से एक के डंडी नि स्वाद में कड़वा, कसेला और तीखा होता है ये एक प्रकार का साकीप होता है इसकी सबजी बना कर खाने से पेट के रोगों में पाइदा होता है बवासिर होने पर भी ये बहुत लाबकरिप होता है ये जड़ी बुटी रक्ती विकारों का समन करती है और रक्त सुध कर इसकी सब्जी का कुछ दिनों तक लगादार सेवन करने से रखत सुध हो जाता है। इसकी सब्जी बना कर खाने से पेट में गेश और कब्ज नहीं बनता। इसकी अतरिक्त इसका एक और भी प्रयोग है पेशाब सब्जी समिश्चा में। अगर किसी को पेशाब सब्जी किसी भी प्रकार की समिश्चा हो पेशाब रुक रुक कर आता हो या पेशाब में किसी भी प्रकार की जलन हो रही हो तो इसका प्रयोग जरूर करे। कुछी दिनों में पेशाप सबंदी सारे समझ चाहे दूर हो जाएगी ये जड़ी बुटी का गुण धर्म विशनासक होता है इस बुटी का कुछ दिनों तक लगादार प्रयोग करने से सरेर में बढ़े होई टॉक्सिन बाहर निकल जाते है और खुन साप हो जाता है इसकी सबजी का सेवन करने से पेट साप रहता है और पेट की कई बिमारिया दूर होती है अगर दातों में किसी भी प्रकार का दर्द हो रहा हो तो इसकी जड़ों को साप करके दातों से चबाए कुछी समय में दादों का दर्द दूर हो जाता है ये विशनासक पोदा बिच्चो के जहर में भी उप्योगी होता है बिच्चो के काटने पर इस पोदे की जड़ और इसके पत्तों को दोनों को साथ में पिसकर अच्छी तरह कलक बना कर उस थान पर लगा दे कुछी समय में बिच्चो का जहर दीरे दीरे उतरने लगता है दोस्तों ऐसा भी कहा जाता है इसके बारे में के इसकी जड़ को हाथों की बुजाओ में बांधने से बिच्चो काटता नहीं ये जड़े बुटी खांसी में भी बहुत लाबकारी होती है अगर किसी को खांसी की समस्चा है तो इस पूरे पौधे का रस निकालकर साथ में सहद मिला कर पीला दे कुछी दिनों में खांसी की समस्चा से छुटकारा मिल जाएगा इस पौधे के पतियों में जिवानों रोधी गुन पाए जाते है अगर इस पोधे की पत्यों का रस निकाल कर या कलक बना कर घाओं पर लगाते हैं तो घाओं भी सिक्र भरने लगते हैं ये जड़ी बुटी बहुत चमतकारिक है अगर किसी को बुखार या ज्वर है तो इसकी जड़ को ले ले और इसे गले में माला की तरह पहने और इसके साथ ही इसके पत्यों का रस निकाल कर 15-20 मिली की मातरा में कुछ दिनों तक सेवन करे या इसके पत्यों का काड़ा बना कर चाय की तरह पिने से भी ज्वर या बुखार उतर जाता है ये जड़ी बुटी पेट की कबज को दूर करती है सरज की गर्मी को दूर करती है और रक्त विकारों को मिटा कर रक्त को सुध करती है तो दोस्तों ये थी छोटी सी मगर महतुपूर्ण जानकरे वन गोभी की वीडियो पसंद आने पर लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं अगली वीडियो में फिर एक नई चानकरे के साथ